एक तरफ लाल सूट में बिना फिल्टर किए हुए जोक और दूसरी तरफ पीले सूट में गंभीर रहने वाला इंसान। ये एक ऐसी जोड़ी थी जिसका marval के जितने सारे फैन हैं बेसब्री से कर रहे थे कि ये जोड़ी अगर जिस दिन किसी फिल्म में आई तो धुआं उठा देगी। और ये जोड़ी जब पर्दे पे आई तो केमिस्ट्री दोनों की देखने लायक थी। और वहीं पर बेसब्री ये भी थी कि भाई जो लोगन मर चुका है अब उसको दोबारा जिंदा होते और उसके बाद वो आगे क्या करेगा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग था। तो इस फिल्म ने बताया आगे वो जो वेरिएंट है लोगन का वो करेगा क्या, और इसके साथ ही क्या वो लेगेसी ये फिल्म आगे ले जा पाएगी जो marval की फिल्में की लेगेसी एक के बाद एक फिल्म आगे लेके जा रही हैं। इस फिल्म में दो दो सुपर हीरो हैं, ताबड़तोड़ Action है और गजब Action है, और साथ में अगर कुछ नहीं है तो वो है कहानी। अब कहानी ये फिल्म देख के एक बात तो आइडिया लगता है कि जो इंडिया के इसके एडवाइजर उन्होंने marval से चुगली की कि भाई ऐसा है इंडिया के जो फैंस है ना इनके लिए ज़रूरी नहीं है कहानी वाली फिल्म बनाना। ये इंडिया के जो फैन है वो स्टारडम देखने वाली फैन है, तो इनको जरूरत नहीं कहानी की, दो स्टार पेश कर दो फिल्म कंप्लीट। तो ये फिल्म में वही हुआ है, सब कुछ है कहानी नहीं है। और मुझे लगता है ये फिल्म बस रेफरेंसेस के लिए और हिंट के लिए बनाई गई है कि आगे आने वाली जो फिल्में हैं उनकी हम हिंट दिखा देते हैं वुल्वरिन वीएस Deadpool में, ताकि ऑडियंस इतनी अवेयर रहे कि आगे जाके भाई इसी Deadpool के साथ थोर भी आने वाला है। तो पहले बात कर लेते हैं फिल्म का प्लॉट क्या है। फिल्म का प्लॉट वही है, 2017 में लोगन दफना दिया गया था, अब 2024 में Deadpool उसको खोद के निकालने गया है क्योंकि समय की जरूरत है। जरूरत इसलिए है कि Deadpool की दुनिया खत्म होने वाली है और उसको बचाने का एक ही ऑप्शन है कि लोगन को लाएं और वो दुनिया बचाएं। और लोगन उस दुनिया का नहीं है, ये जो वेरिएंट है किसी और दुनिया का है, इसकी अपनी अलग कहानी है जिसके अपने लोग खत्म हो चुके हैं और ये वाला लोगन अपने लोगों को बचा नहीं पाया, जिसका गिल्ट में ये जी रहा है। और वहीं पे प्रकट होते हैं टीवीएफ वाले, टाइम वेरिएंट अथॉरिटी, जो इसको एक शून्य जगह फेंकते हैं जहां पर इसको मिलता है लोगन का वेरिएंट। लोगन और Deadpool के शून्य रेखा में जाने के बाद वहां पर सामना होता है खूंखार कसांड्रा नोवा से। अब सवाल ये है कि वो क्या कर रही है वहां पर। अच्छा, Deadpool की दुनिया खत्म होने वाली क्यों है? क्योंकि टीवीएफ का अथॉरिटी पैराडॉक्स वो बताता है Deadpool को कि भाई जो लोगन की मरने की वजह से समय रेखा तब्दीली आई है, जिसकी वजह से उसी समय रेखा के चलते तेरी दुनिया खत्म होने वाली है। अब इसलिए उसको लोगन चाहिए जिंदा, ताकि अपनी दुनिया को बचा सके। और साथ में दूसरा सवाल ये है कि Deadpool की दुनिया उजड़ने से बचा सकते हैं ये दोनों की नहीं। अब इस दौरान आपको नग्न अवस्था में नंगे जोक्स आपको कानों को चीरते हुए आपके दिमाग में जाएंगे। हर एक सेकंड Deadpool के मुंह से आपको नॉनवेज जोक सुनने को मिलेगा। शान लेवी के डायरेक्शन में ये बनी फिल्म, इस फिल्म की जान बस दो ही चीज है, वुल्वरीन और दूसरा Deadpool, और दोनों के बीच में एक अट्रैक्टिव आकर्षक फाइट सीन वो गजब है इस पूरी फिल्म का, और यही ट्रीट है जो मार्वल्स के फैंस को बढ़िया ट्रीट देते हैं। और एक्टिंग के मामले में रियान अपने कॉमिक टाइमिंग और पंच लाइन के चलते फिल्म पे मतलब भारी पड़ ही गए हैं, और पूरी तरह से भारी इसलिए नहीं पड़ पाया है कि दूसरी तरफ ह्यूग जैकमैन की बॉडी लाजवाब, ह्यूग जैकमैन की बॉडी एक तरफ और Deadpool का पंच लाइन एक तरफ, दोनों कॉम्बिनेशन बहुत ही तगड़ा बना है। बस वही कुल मिला के बात वही आ गई कहानी। अब एक कहानी नहीं रहेगी तो लोग क्या देखेंगे, कहानी भी डलनी चाहिए थी, तुमने क्यों नहीं डाली वो बात पता नहीं। इतनी बड़ी तुम फिल्म बना रहे हो, इतनी बड़ी स्टार कास्ट है और कहानी नहीं है। कहानी में इमोशन देने की कोशिश की है, वो इमोशन हो नहीं पाता, ऑडियंस कनेक्ट हो नहीं पाती। वजह यही है कि फिल्म और ऑडियंस के बीच में कोई चीज़ कनेक्ट करती है तो वो इमोशन, वही इमोशन गायब है। वजह यह है कि कहानी नहीं है। पूरी आधी फिल्म खत्म होने के बाद ऐसा लगता है कि ये दोनों सुपर हीरो अपनी अपनी दुनिया में जाएंगे, तोड़ फोड़ तबाही मचाएंगे, लेकिन ये पल लास्ट में आता है। मतलब सब्र का फल मीठा ही नहीं, बहुत कड़वा होने के बाद तब ये पल आते हैं, और तब तक आपका सब्र टूट जाएगा। क्योंकि अल्टीमेट आप सिनेमा घर में टिकट लेके आप इसलिए गए हो ताकि आपको बढ़िया वाला Action देखने को मिले, और वही Action आपको लास्ट में देखने को मिलता है। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि पूरा पैसा वसूल है, लेकिन हाँ 70% पैसा वसूल है, 30% आपको आप ठगे ठगे महसूस करोगे, वजह सब यही होगी। और साथ में इस फिल्म का कॉन्सेप्ट कुछ और ब्रीफ और समझना है तो आपको लोकी देखनी पड़ेगी वेब सीरीज, जिसमें आपको शाश्वत रेखा, मल्टीवर्स और शून्य रेखा, ये सब आपको अच्छे समझ में आएगी जब आप लोकी देख लोगे। वन लाइन Review आपको बता दूं, फिल्म बहुत धीमी है, आपको मजा बिल्कुल आते आते नहीं आ पाएगा। वजह सब कुछ यही है, आधी फिल्म बोर करेगी क्योंकि इसकी रफ्तार बहुत ही ढीली है। और साथ ही साथ आपको Deadpool के नंगे जोक्स आपको एक वक्त पे आपको उबाऊ लगने लग जाएंगे। बिना सर पैर के जोक आप सोच, उसका रेफरेंस आप ढूंढोगे, लेकिन फिल्म से और उसके जोक से कोई रेफरेंस कनेक्ट नहीं होगा। आपकी हिम्मत बोल जाएगी ये भाई भै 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 बंद कर, बहुत हो गया सुनते सुनते, अब कुछ अच्छा दिखा। क्या चीज़ इसमें अच्छी है? Action और V F X C G I, ये दोनों चीज़ का बेजोड़ बहुत अच्छा है। बाकी सारी चीज़ धराशायी हो चुकी है। अगर आप मार्वल्स के फैन हैं और कथित रूप से फैन हैं तो ये आप फिल्म आपके लिए बनी है। आप तुरंत टिकट कटाओ और जाके देख के आओ। मैं इस फिल्म को रेट करूंगा 4.5 आउट ऑफ 10 स्टार। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।